हेलो चैंपियंस, कैसे आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपको ketone aldehyde एंड acid के बारे में बताने वाला हूं। वैसे मैं आपको बताऊं, ये पूरा यार चैप्टर इंपॉर्टेंट है। मतलब मैं ढूंढ रहा था मैं इंपॉर्टेंट क्या बताऊंगा, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं अगर कुछ भी बोलूंगा तो ये बेईमानी होगी। तो भैया जी सिंपल बात है, जितने भी नेम्ड रिएक्शन थी वो तो भैया आपको पढ़ना ही है, कुछ रॉकेट साइंस हम आज बता नहीं सकते। हाँ तब भी कुछ लेके आया हूं कि वो गलती नहीं हो जाए, उसके लिए बस एक बार समझा दूंगा, ठीक है। तो अब ऐसा नहीं कि मैं ये कहूंगा कि भाई एक काम करना तुम एल्डोल एंड ये सब पढ़ लेना, कैनिजारो वगैरह, भैया वो तो तुम करोगे ही, इसमें नहीं करके जाने जैसा कोई संदेह नहीं लग रहा है मुझे कि एच वी जेड नहीं करके जाओगे तुम, ये सब तो करोगे ही, है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई संदेह नहीं। लेकिन एक बात जो मैं बहुत प्यार से इत्मीनान से यहाँ बोलना चाहूँगा, that is कि भैया अब ना क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है वो बताता हूं आपको। उसी मॉलिक्यूल के अंदर, मतलब मॉलिक्यूल के अंदर इंट्रा मॉलिक्यूलर रिएक्शंस पर ज्यादा ध्यान देना है। अब तक हम दो कंपाउंड पकड़ते थे, ए एंड बी को धड़ाक से मारा, सी बाहर आ गया, ये काम करते थे। अब आपको ऐसा दे रहा है, ज्यादातर ट्रेंड देखने को मिल रहा है, उसी मॉलिक्यूल में सारी रिएक्शन डाल देगा। अब आपको यहीं पे रिएक्शन करा के दे बतानी है, ठीक है। अब ऐसे मैं एक एक क्वेश्चन बनाता हूं आपके सामने, ठीक है। मैं चाहता हूं आप ये सोचें और बताएं कि क्या होगा। जैसे मान लो मैंने एक aldehyde लिया, अब आपको आता है, ऐसा नहीं कहना चाह रहा हूं मैं कि आपको कैनिजारो नहीं आता है, अरे ऑब्वियसली कैनिजारो आपको आता है भाई, कैनिजारो आने में कोई दिक्कत नहीं है आपको, लेकिन इसका एप्लीकेशन पार्ट बहुत छोटा सा। यहां पर मैं अगर आपसे पूछ लेता कि आप बताइए OH नेगेटिव, आप बताइए मुझे क्या कराना चाहिए, बताइए क्या कराना चाहिए, सोच के देखिए क्या कराना चाहिए। सर इसमें से एक को acid और एक को क्या बना दो, एक को acid और एक को सी एच टू एच बना दो, एक को अल्कोहल बना दो, किसको बना दें कैसे पता करेंगे? तो देखो क्या इनको इन्फ्लुएंस करने वाला कोई फैक्टर लगा है क्या? यही वो बात है जो बच्चा छोड़ के आएगा, ये अभी तक आया नहीं है लेकिन आएगा तो ऐसा ही कुछ आएगा। तो इसलिए मैं बता रहा हूं, अगर आप ध्यान दें इंटरनली क्या फैक्टर लगे, तो यहां से देखो, ये एक तरीके से देखो तो यहां से इलेक्ट्रॉन भेजेगा इसको मिलेगा, लेकिन ये भेजेंगे तो यहां नहीं मिलेगा। अगर ये भेजेगा देखो कैसे मिलेगा, ये देखिए इस कार्बन को क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, किसकी वजह से, इस ऑक्सीजन की वजह से। इसका मतलब OH नेगेटिव पहले अटैक कहां करेगा, यहां, क्योंकि उसको पता है कि इस कार्बन पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटीज नहीं आ रही है इनके द्वारा जो भेजी गई थी, तो पहले मैं यहां अटैक कराऊंगा, और जहां ये अटैक कराते हैं वहीं से हाइड्राइड शिफ्ट होता है और ये यहां पर अटैक करा लेता है। इसका मतलब ये जो ऊपर वाला है ये सी एच टू ओ एच है और ये C double bond O O negative है। समझ गए, समझ गए होंगे मेरी समझ से, क्योंकि अब भैया पेपर देने जा रहे हो, इतना तो समझ में आना चाहिए। जिस पर अटैक वो acid बनता है और यहां से हाइड्रोजन शिफ्ट होकर इसको हम क्या बना देते हैं, बोलो मेरे भाई क्या बना देते हैं, जल्दी बोलो, इसको हम सी एच टू ओ एच बना देते हैं। तो ये बहुत नॉर्मल सी बात है, लेकिन ये आनी जरूरी, इस तरीके से एप्लीकेशन आना जरूरी है, ठीक है। एक ये, और एक ये जो क्लासेस में कराया जाता है वो क्लासेस वाली रिएक्शन एक बार देख लो, क्या होता है, आपको आता है भैया देखो डबल बॉन्ड ओ और ऐसा लिख देंगे, फिर वो आपको कहेंगे भैया यहां पे कहां अटैक करवाएंगे, गिन देंगे वो, जैसे देखो एक दो एक दो तीन चार पांच, मान लो मैंने यहां पे डबल बॉन्ड ओ लगा दिया, ठीक है। अब इनके थ्रू प्रोडक्ट बनाएंगे तो कहेंगे कि भैया यहां नेगेटिव बनाओ, इन पर अटैक करो, तो आपको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ 5 और 6 मेंबर रिंग बनते हुए देखना है। अगर ये बन रहे हैं तभी आप प्रोडक्ट को जस्टिफाई कर पाएंगे, तभी आप देख पाएंगे। और बस 5 और 6 मेंबर वाला बात ख्याल रखना, ये छूटे ना आपसे, ठीक है। बाकी देखो तुम्हें आता है, मैं तुम्हें बताऊं तो ज्यादातर आता है आपको। इस चैप्टर को टीचर भी 50 बार बोल चुका होता है, इससे बिना काम नहीं बनेगा, ठीक है जी। लेकिन मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं, ये जो रिएजेंट्स हैं, इन रिएजेंट पर एक बार ख्याल रखना है कि 1 डिग्री वाला क्या करता जी, हमें पता है कि सर वो तो aldehyde बनाएगा, है ना, नहीं, पहले aldehyde, फिर वो और ऑक्सीडाइज होकर के अगर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो भैया वो acid बनाएगा। पढ़ लिख रखा है, कोई नई बात तो नहीं बताने जा रहा हूं। यहां पर ketone बन जाएगा, ketone बन जाएगा। इनका ऑक्सीडेशन तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन अगर मैं इसी को कॉपर भी 300 डिग्री सेल्सियस ले लूं, कॉपर भी 300, अब पता क्या है, यही सवाल पूछता है वो, यही 3 डिग्री वाला पूछेगा कि उसको लगता है भैया बच्चा तो कर ही नहीं पाएगा, बच्चा गलती करेगा। तो कार्बन डबल बॉन्ड यहां पर क्या हो जाएगा, इधर चाहे सी एच टू, यहां देखो ओ एच यहां से हटा दो, एच यहां से, तो यहां किनारे हो जाएगा सी एच टू, और यहां पर क्या हो जाएगा सी एच थ्री, ठीक है। तो यहां पर आपको देखने को मिलता है वाटर की रिएक्शन, वाटर कैसे यहां से हट रहा है, यहां ऑक्सीडेशन नहीं करा पाए, लेकिन ये जो है ये काम करा लेगा, कहां तक, aldehyde, इसको aldehyde में, इसको ketone में कन्वर्ट कराने का काम ये भाई साहब कर सकते हैं। अब बस एक बार चार्ट बना करके ये चीज लिख लेना, दैट्स इट। मैं यहां पे कुछ खास पढ़ाने नहीं चाहता, बस मैं चाहता हूं कि इन शब्दों का खेल समझ पाएं, इनको एक बार चार्ट में लिख लेना, ऐसे ही लिख लो जैसे लिखा हुआ है, ठीक है। हम बच-, हम कई बार ये नहीं जानते जोन्स रिएजेंट क्या करता है, कॉलिंस रिएजेंट क्या करता है, तो मैं यही चाहता हूं कि इसको एक बार टेबल बना के लिख दो। जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो aldehyde तक नहीं रुकता, वो acid तक डायरेक्ट लेकर के जाता। तो ये सारे लोग 1 डिग्री अल्कोहल को acid तक लेके जाएंगे, लेकिन ये सारे लोग aldehyde तक लेके जाएंगे वीक। इसलिए मैं चाहता हूं एक बार नोट जरूर कर लेना, या नहीं तो कम से कम एक बार रीड कर लो, पढ़ लो बस, ठीक है जी, शायद समझ में आ जाएगा। आइए अगला देखते हैं, ठीक है जी। अब ये, ये देखो, ये आपको पता है वैसे जहां तक मैं जानता हूं, इन पे अगर हम बात करें तो हमने पढ़ा हुआ है कि इनमें किसी की भी रिएक्शन आप किसके साथ करवाइए, कैमेनोफोर जो कि बेसिक है लेकिन हीट करके रखिए, तो ये सब के सब एक ही चीज देते हैं, that is C double bond O O H. तो ध्यान रखना, हम यूजुअली कहते थे कि हमारे पास एक ऐसा कार्बन होना चाहिए जहां एक हाइड्रोजन होना चाहिए, कोई जरूरी नहीं है। अगर भैया यहां डबल है, ट्रिपल है, सी डबल बॉन्ड ओ है और यहां पर देखो हाइड्रोजन है तो चलो मान लो तो बनाएगा ही, लेकिन अगर इनमें से कुछ भी है और ये भाई साहब हैं तो ये बनेगा। बहुत काम की बात है ये, ठीक है। आइए ये देखते हैं भाई, इनमें क्या है जी, इनमें देखो क्रोमियम का जब भी प्लस सिक्स हो, ध्यान देना, क्रोमियम का जब भी प्लस सिक्स हो और सामने पानी ना हो, सामने पानी ना हो, एनहाइड्राइड है, पानी होने का चांस ही नहीं है। यहां पे भी देखो क्रोमिल क्लोराइड में भी क्रोमियम पर प्लस सिक्स है और सामने पानी नहीं है, और जब जब पानी नहीं है तब तब aldehyde बना दो। बहुत आसान, क्या? aldehyde बना दो, सिंपल बात। पानी आ जाए तो भैया acid बनाना पड़ेगा। अगर आपने C R O three with H plus ले लिया एक साथ मिला करके, तब ये acid बनेगा। लेकिन पहले आपने C R O three anhydride के साथ डाला, पानी नहीं है वहां पहले स्टेप में, पहले स्टेप में पानी नहीं है, यानी कि बाद में डाला तो था नहीं भाई, ठीक है जी, शायद याद रहेगा। C R O three with H plus, obvious बात है, ऑब्वियस बात है भैया, खोपड़ी खोल कर रखो, यहां पर सी डबल ओ एच बनने आ रहा है। समझ में आया बात? ये इस तरीके से याद होता है। अब देखो ये रिड्यूसिंग रिएजेंट्स हैं, इन पर काम करते हैं रिड्यूसिंग रिएजेंट, ठीक है, इन सब पर काम करते हैं। क्या बनाते हैं शायद आप जानते होंगे। इनमें क्या करोगे, इनमें आप एक बार देखना ध्यान से, वन डिग्री और इन पे जो भी आपके कॉपी में लिखा गया उसके हिसाब से एक बार कृपया रिवाइज करना। L I L H four इन सब पर काम करता है। एन ओ टू को क्या बनाता है, एन एच टू बनाता है, ये सब तो आता होगा। एन ओ टू को क्या बनाता है, एन एच टू बनाता है। यहां पर क्या करता है जी, कार्बन है, नाइट्रोजन, इनकी वैलेंसीज हाइड्रोजन से भरनी है बस। इनको कैसे करना है, हाइड्रोजन से भरना, यही काम करना ही है, यहां यही काम करना है सब में, यही बुद्धि बेसिक सी लगानी है। और इन सब में क्या है जी, aldehyde, ये सब क्या होगा, प्राइमरी अल्कोहल बना के छोड़ दो, अल्कोहल हो जाएगा, है ना, एक तरीके से जो भी मतलब सब्स्टिट्यूशन पर डिपेंड करेगा वो कि कैसा है, है ना, सब्स्टिट्यूशन डिपेंडेंट होगा, बट मैं कहना चाह रहा था कि अल्कोहल बनेगा, ठीक है, शायद समझ में आ जाएगा। अगली बात, अब N A B H four, कई को कंफ्यूजन है इसलिए बता रहा हूं, इन सब पर काम करता है ये, लेकिन भैया N A B H four सिर्फ इन चार पर काम करता है, सिर्फ इन चार पर काम करता है, बहुत काम की बात, इन चार पर काम करता है। और जो डाइबल होता है मेनली इस पर और इस पर काम करता है, और हमें डाइबल माइनस सेवेंटी एट डिग्री सेल्सियस पर रखवा के पढ़ाया गया है, ठीक है जी, इन पर काम करता है डाइबल, तो इनके रिडक्शन लिख दो, सिंपल है, है ना। यहां पे डाइबल से क्या मिलता है, बस ये aldehyde तक गुजरते हैं, ये aldehyde तक गुजरते हैं, ये बात आपको सीखनी पड़ेगी भैया, है ना। समझ में आया? इसको एक बार करने के बाद हाइड्रोलिसिस कर दिया जाता है, डाइबल का समझ में आ गया। इसी तरीके से आप इनमें देखें, ये भाई साहब क्या हैं, रोजनमुंड का नाम सुना है, लिंडलर्स कैटलिस्ट का नाम सुना है, ये क्या करेंगे जी, इसको aldehyde बनाएंगे। तो जहां जहां aldehyde बन रहे सबको एक जगह लिख दो, अलग अलग रिएक्शन के नाम से रटने में बड़ी दिक्कत हो रही है बच्चों को, नहीं याद होता है भैया, दिक्कत है क्या करें। अब वैसे तो ये पुरानी बातें हैं, ये आपको आता होगा जहां तक मैं समझ पा रहा हूं, ठीक है। यहां पर क्या होगा, यहां पे बस H plus निकल जाएगा। इनका तो आपको आता है कि लिंडलर्स कैटलिस्ट में सिस एल्कीन बनता है और यहां पे ट्रांस बनता है। ये मैंने इसलिए लिख दिया ताकि ये और ये कंफ्यूजन ना हो, आपको समझ में आए, ठीक है। हाँ, S N C L two S C L. अब देखो S N C L two में पहले से एस एन किसमें है, प्लस। देखो होता क्या, मैं एकदम कॉन्सेप्ट बताऊं तो टिन को जब एच सी एल से रिएक्शन कराते हैं तो पहले तो टिन जब इससे रिएक्शन करता है तो पहले S N C L two बनाता है और हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन मिलते हैं एटम के रूप में। फिर ये दोबारा जब रिएक्शन करता है एच सी एल के साथ तो होता क्या S N C L four बनता है और साथ में फिर से दो हाइड्रोजन मिलते हैं। क्योंकि टिन क्या करेगा, जब भी रिएक्शन करने जाएगा तो टिन का काम होगा अपने आप को पहले प्लस टू बनाना, फिर दो इलेक्ट्रॉन निकलवा देना, साथ में दो इलेक्ट्रॉन, और जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा वही एच प्लस के साथ रिएक्शन करके न्यूट्रल हाइड्रोजन बन जाएगा। इसका मतलब देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, अगर मैं S N with H C L लूं तो मेरे पास कितने हाइड्रोजन होंगे, दो और दो चार। तो चार हाइड्रोजन क्या करेंगे, इसके दोनों पाई बॉन्ड तोड़ डालेंगे, इसके क्या करेंगे, पाई बॉन्ड तोड़ डालेंगे, और ये सारी वैलेंसी किससे भरेंगे, हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन। तो यहां पर ये होगा। लेकिन S N C L two, अब यहां से तो एक ही स्टेप आगे गए आप, देखो S N C L two को एच सी एल के साथ करा तब S N C L four बनता है, तो दो हाइड्रोजन क्या करेगा, दो हाइड्रोजन देखो डबल बॉन्ड एन, एक एच यहां लगा दो, एक एच यहां, बाद में इसकी हाइड्रोलिसिस करा दो, हाइड्रोलिसिस करा दो, aldehyde बन जाएगा, aldehyde बन जाएगा। बस काम की बात ये थी। अच्छा, L I B H four कहां कहां काम आता है? L I B H four mainly यहां काम आता है। आपको बस याद क्या रखना है कि L I B H four mainly ester पर काम करता है, B two S six mainly acid पर काम करता है। ये बहुत काम की बात है। बाकी ketone aldehyde को सब लोग निपटा रहे हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए मेन बात यह है कि acid को निपटाएगा, ये ईस्टर को निपटाएगा। और अगर कोई कह दे कि भैया R C O C L के लिए थोड़ा सा भी स्पेसिफिक कुछ है तो कहना N A B H four है, N A B H four है, ये थोड़ा स्पेसिफिक है और ये इनको निपटा करके ले आएगा aldehyde तक। क्या समझ में आया? फिर आगे भी रिएक्शन करा करके आप कहां तक ले जा सकते हैं इसको, बोल रहे बाबा कहां तक ले जाएंगे इसको, एल्कोहल तक। ठीक है, फिलहाल इतनी बात समझ में आई सबको, कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से इनको देखो, इन सब में आपको क्या मिलेगा, बेंजल्डिहाइड। मैं आपको सच बताऊं, ये वो रिएक्शन है जो ज्यादातर बच्चे गलत करते हैं। ये सारे एक साथ लिख दिए मैंने। गटरमैन कॉस में क्या होता है, सीओ होता है, केसीएन विद एचसीएल, यहाँ एचसीएन, देखो सीएन सीएन या सीओ, सीएन सीएन या सीओ जब दिखे तो आपको ये करना है। ठीक है, ये गलतियां होती हैं, मैं इसलिए लिख करके लाया था। बाकी ये तो हमको लगता है सबको आता है कि यहां से क्या करेंगे सर, वाटर हटा देंगे। बट ये पूछा था, क्या पूछा था, सेमी कार्ब, सेमी कार्बाजाइड, ठीक है, सेमी कार्बाजाइड से फिर आगे रिएक्शन करवाया हुआ है, ये पूछा गया था। मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। Bye bye, take care, love you all.